Hello everyone, welcome to Creative Design. आज हम इस वीडियो में Solidworks का ओवरव्यू देखेंगे, जिसमें बताया जाएगा कि Solidworks में कितने मॉड्यूल्स होते हैं और ये मॉड्यूल्स कहाँ पर काम आते हैं और Solidworks के बेसिक कोर्स में क्या क्या कंटेंट्स होते हैं। इसमें ये आपका दो हज़ार पंद्रह software है जिसमें आप पढ़ रहे हो Solidworks. सोल सिस्टम नाम की कंपनी ने इसको बनाया है, ठीक है। अब इसके अंदर तीन मॉड्यूल्स आएंगे मेनली, जो यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो इसको न्यू डॉक्यूमेंट के अंदर। न्यू डॉक्यूमेंट के अंदर जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो, ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से आप क्लिक करोगे, यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आएगा। न्यू पे आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट्स खुलेंगे। सबसे फर्स्ट आएगा पार्ट डिजाइन, सेकंड आएगा असेंबली डिजाइन, थर्ड आएगा आपका ड्राइंग। पार्ट डिजाइन के अंदर क्या होता है कि पर्टिकुलर किसी भी ऑब्जेक्ट को, जो एक थ्री डी ऑब्जेक्ट है, उसको बनाने के लिए यूज किया जाता है और एक सिंगल ऑब्जेक्ट एंटिटीज होनी चाहिए आपके अंदर, ठीक है। सिंगल एंटिटीज कैसे कि जैसे अपने पास कोई भी मशीन या कोई भी असेंबली है, तो उस असेंबली की असेंबली के जो सिंगल सिंगल पार्ट्स हैं, उन सिंगल सिंगल पार्ट्स को बनाने के लिए अपन क्या यूज करते हैं, जो पार्ट डिजाइन वाला ऑब्जेक्ट है उसके अंदर, ठीक है। इसी तरह से आएगा असेंबली। असेंबली के अंदर क्या होगा, जो सिंगल सिंगल पार्ट्स अपने क्रिएट किए हैं उनको एक रिलेटिव मोशन या कंस्ट्रेंट डिफाइन करके उसको पूरी एक असेंबली में कन्वर्ट करना ताकि वो एक रिलेटिव मोशंस कर सके, उसके लिए अपन क्या यूज करते हैं, असेंबली। थर्ड आएगा आपका ड्राइंग। ड्राइंग के अंदर क्या होता है, जो भी पार्ट अपन ने बनाया है या फिर जो असेंबली अपन ने क्रिएट करी है, उस दोनों में से किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर अपने को व्यूज चाहिए, जो टू डी व्यू कहलाते हैं, ठीक है, जो ड्राइंग इंजीनियरिंग ड्राइंग्स के जो व्यू आएंगे, front view, top view, side view, ठीक है, बैक व्यू, जितने व्यू आपको बनाने हैं वो सब किसमें बनेंगे आपका ड्राइंग के अंदर। तो यहाँ से ओके करोगे आप। उसके बाद अब इसमें जो भी मॉड्यूल आपको चाहिए उस मॉड्यूल पर सेलेक्ट करके उसको यहाँ से then okay करना है, तो वो पर्टिकुलर मॉड्यूल्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उस मॉड्यूल को ओपन होने के बाद यहाँ पे अगेन डिफरेंट टाइप के मॉड्यूल्स आते हैं पर्टिकुलर पार्ट डिजाइन के अंदर, ठीक है। ये पार्ट डिजाइन अपन ने ओपन किया है, इसके अंदर वापस से अगेन डिफरेंट टाइप के मॉड्यूल्स हैं, जैसे यहाँ पे आएगा फीचर्स, यहाँ पे आएगा sketcher, surface, sheet metal, weldments, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे फर्दर और भी मॉड्यूल्स हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा तो जो यूज किए जाएंगे किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए अपन यूज करेंगे एक तो स्केचर, एक आएगा फीचर्स, एक आएगा सरफेसेस और एक आएगा शीट मेटल और वेल्डमेट्स, ठीक है। ये पांच टूल्स या फिर पांच मॉड्यूल्स जिसको आप बोल सकते हो, ये पांचों यहाँ पे यूज किए जाते हैं। तो सबसे फर्स्ट आएगा आपका स्केचर। स्केचर का मीनिंग होता है कि आप कोई भी चीज स्केच करना, ठीक है। जो भी आपको थ्री डी ऑब्जेक्ट बनाना है या आप जो भी ऑब्जेक्ट, जो भी आइडियाज आपके पास हैं, उस आइडियाज को इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे फर्स्ट आपको इसका स्केच क्रिएट करना पड़ेगा कि आपका थ्री डी ऑब्जेक्ट किस टाइप का दिखता है या फिर उसका फ्रंट व्यू अगर अपन यूज कर रहे हैं तो किस टाइप से बनेगा, ठीक है। तो स्केच में जरूरी नहीं है कि अपने को थ्री डी ऑब्जेक्ट बनाना है तो उसका पूरा एक साथ स्केच बनाना, ठीक है। जैसे पर्टिकुलर कोई भी एक फेस आपको किसी साइड का बनाना है तो वो फेस आप यहाँ पे बना सकते हो।
इसी तरह से आएगा फीचर्स। फीचर्स के अंदर क्या होता है कि किसी भी थ्री डी ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट करना टू डी स्केच से थ्री डी के अंदर। तो यहाँ पर जो भी आप स्केच बनाओगे वो डायरेक्टली फीचर्स में जाके थ्री डी में कन्वर्ट हो जाएगी। मेनली अपना काम यही रहेगा, स्केच में अपन जो भी टू डी बनाना है वो टू डी बनाया, उसके बाद फीचर्स में जाके आप उसको थ्री डी ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। उसके बाद आएगा सरफेस। और फीचर्स के अंदर क्या होगा कि जितने भी ऑब्जेक्ट आप बनाओगे वो सभी ऑब्जेक्ट क्या होंगे, सॉलिड ऑब्जेक्ट रहेंगे, ठीक है। जिसमें आप क्या कर सकते हो कि <clears throat> जिसकी थिकनेस एक पर्टिकुलर लिमिट से कितनी भी लिमिट आप दे सकते हो, two two thousand M M, twenty M M, twenty feet, कोई भी आप लेंथ आप दे सकते हो जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग। इसी तरह से आता है सरफेस। सरफेस भी एक पार्ट डिजाइन का ही मॉड्यूल है। इसके अंदर क्या होता है कि जो भी ऑब्जेक्ट आप बनाओगे वो होलो सरफेस में बनेगा, ठीक है। एक जिसकी थिकनेस जो रहेगी वो नेग्लिजिबल थिकनेस काउंट होगी आपकी, जिसकी थिकनेस कोई भी काउंट नहीं होगी। जिस टाइप का ऑब्जेक्ट जो भी एक नेग्लिजिबल थिकनेस वेरी करता है वो उस टाइप का ऑब्जेक्ट जो भी आपको बनाना है वो किसमें बनेगा, सरफेस के अंदर। फिर आएगा नेक्स्ट आपका शीट मेटल। शीट मेटल के अंदर एक यूनिफॉर्म थिकनेस का अगर आपको ऑब्जेक्ट बनाना है तो उसके लिए यूज किया जाता है। तो uniform thickness in the sense कि जैसे शीट मेटल का वर्क जितना भी होता है, जैसे एम एस शीट से अपन ने कोई बॉक्स बना रहे हो, चाहे ए टी एम मशीन हुई, तो ये सभी चीजें जो बनती है किससे बनती है, शीट मेटल से, क्योंकि उसके अंदर आप देखोगे तो हर एक पार्ट की जो थिकनेस है वो सेम मिलेगी आपको। वो भी ऑब्जेक्ट होलो ही रहेगा, बट उस पूरे एक पार्ट की थिकनेस जो रहेगी वो सेम रहेगी, जिसमें अपन बेंड करा सकते हैं, वो जितने भी आपको ऑप्शन कराना है वो आप यूज कर सकते हो। इसी तरह से वेलमेट्स आएगा। वेलमेट के अंदर क्या होता है कि अगर अपने पास कोई भी जैसे चैनल टाइप कोई फ्रेम बनानी है या इस टाइप की जो भी वेल्डिंग का काम, वेल्डिंग से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो सब आपका किसमें बनेगा, वेलमेट के अंदर, ठीक है। तो इसी तरह से ये पांच मॉड्यूल्स के अंदर सभी जो है टूल्स, उसके पर्टिकुलर टूल्स हैं। जैसे स्केच के लिए ये टूल्स यूज किए जाएंगे, फीचर्स में बनाना है तो फीचर्स में ये टूल्स यूज किए जाएंगे। तो इस तरह से सभी ऑब्जेक्ट के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टूल्स बने हुए हैं, तो उन टूल्स को आप यूज कर सकते हो और आपकी ड्राइंग को बना सकते हो। अब सबसे फर्स्ट आएगा यहाँ पे स्केच। स्केच के अंदर सबसे फर्स्ट अपने को नीड होगी कोई भी चीज को बनाने के लिए, वो चीज है प्लेन, ठीक है। प्लेन आप यूज कर सकते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए। तो यहाँ पे तीन टाइप के प्लेन होते हैं, फ्रंट प्लेन, टॉप प्लेन और राइट प्लेन। तीनों प्लेन को आपको शो कराना है, तो उसके लिए पहले तीनों प्लेन को सेलेक्ट किया आपने, ठीक है। तो तीनों प्लेन अगर आप यहाँ से सिंपल सेलेक्ट करते हो तो तीनों प्लेन क्या हो जाएंगे, वापस से जैसे आप स्क्रीन पे क्लिक करोगे हाइड हो जाएंगे। तो परमानेंटली उनको अगर आप शो कराना चाहते हो तो यहाँ से तीनों को सेलेक्ट करो, राइट क्लिक करो, then यहाँ पे आप शो का ऑप्शन आता है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका प्लेन्स क्या हो जाएंगे, परमानेंटली शो हो जाएंगे। अब आता है कि यहाँ पे तीनों प्लेन शो हो रहे हैं, लेकिन अपने को काम किसी एक प्लेन पे करना है, तो उस प्लेन पे पर्टिकुलर काम करने के लिए अपने को उस प्लेन के क्या करना पड़ेगा, नॉर्मल जाना पड़ेगा, तब जाके उस उस प्लेन पे आप काम कर पाओगे। तो नॉर्मल जाने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है। इसमें नॉर्मल जाने के तीन चार मेथड्स हैं, आप कोई भी मेथड यूज कर सकते हो जो आपको इजी वे लगे। सबसे फर्स्ट मेथड रहता है कि जैसे फ्रंट प्लेन के आपको नॉर्मल जाना है तो उस पर क्लिक करो। तो जैसे आप उस पर क्लिक करोगे उसके ऊपर एक टूल बार या फिर विंडो खुलेगा। उस विंडो के अंदर सबसे लास्ट ऑप्शन रहता है नॉर्मल टू। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे वो उस पर्टिकुलर प्लेन के क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन क्या रहता है कि इस पर क्लिक करो, इन केस वो हाइड हो जाता है आपका टूल बार जो भी आपने क्लिक किया था, तो उसके लिए वो तभी शो होता है जब आप फर्स्ट बार क्लिक करते हो और अपने माउस को हिलाते नहीं हो तो, ठीक है। तो डायरेक्टली आप उस पर जाओगे तो वो हाइड हो जाएगा, वो शो रहेगा। अगर आप उसको हाइड हो जाता है तो उसके बाद आप स्पेस बार पे क्लिक करो तो यहाँ पे ओरिएंटेशन करके एक विंडो खुलेगा, इसमें आपका आता है नॉर्मल टू। इस पर भी आप क्लिक करके नॉर्मल कर सकते हो विंडो को। थर्ड ऑप्शन आपका ये रहता है कि अगर आप इसको नॉर्मल करना है तो इस प्लेन पे जाओ और यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है, ठीक है, ये वाला सेम, यहाँ पे आप इसमें जाके नॉर्मल टू का ऑप्शन यूज कर सकते हो। फोर्थ ऑप्शन ये रहता है कि आप इस पर क्लिक करो, अगर हाइड हो जाता है तो इस पर भी आप राइट क्लिक करके यहाँ से नॉर्मल टू का ऑप्शन आता है, उस पर भी आप नॉर्मल कर सकते हो। तो इन चारों में से किसी भी एक मेथड को यूज करके आप प्लेन को नॉर्मल कर सकते हो, ताकि आपको जो भी ऑब्जेक्ट बनाना है उस प्लेन के नॉर्मल बने, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट आपको प्लेन तीनों शो कराने हैं, उसके बाद जिस भी प्लेन को आप नॉर्मल करना चाहते हो वो प्लेन नॉर्मल करना है। उसके बाद आएगा यहाँ पे स्केच बनाने का ऑप्शन, ठीक है। अब स्केच बनाने में भी आप देखोगे कि काफी सारे ऑप्शंस ऑफ हैं, ठीक है। ये जो लाइट नहीं है, ठीक है, और ये कुछ हाईलाइट है, ये ऑप्शंस अभी ऑन है, इनको आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो। और जो ऑप्शन ऑफ है इनका मतलब इनके लिए कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट है जो अभी फुलफिल नहीं हो रही, उनको अपन डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते। जैसे अपन मिरर एंटिटी लेते हैं तो अपने पास अभी एंटिटीज नहीं है जो कि मिरर कर सके, तो इसीलिए ये ऑफ है। इसी तरह से ये सभी ऑप्शंस हैं, ये ऐसे हैं कि जिसमें आप अपन यूज नहीं कर सकते, इसलिए वो ऑफ रहते हैं, और वही ऑप्शन ऑन होते हैं जो अपन डायरेक्टली उनको यूज कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो सबसे फर्स्ट आता है यहाँ पे, इसी तरह से ये वाला टूल बॉक्स आएगा आपका, इसके अंदर भी अलग अलग ऑप्शंस हैं, ठीक है। जैसे माना कि जूम इन करना हो, जूम आउट करना है, तो ये इस तरह से ऑप्शन से कुछ, जैसे कि अपन देखते हैं, माना कि कोई ड्राइंग बनाए अपन, ठीक है, इस तरह से कोई भी ऑब्जेक्ट बना लिया,
ये बनाइए सर।
हाँ मैं वो बताता हूँ मैं इसमें। अब इसमें सबसे फर्स्ट यहाँ पे आता है एक और, अगर आपको जूम करना है या, ठीक है, तो उसके लिए तो अब इसमें क्या है कि पर्टिकुलर जितने भी आपको जूम करना है वो आप जैसे प्लेन सेलेक्ट करोगे उतना पोर्शन पर्टिकुलर सेलेक्ट हो जाएगा आपका। और इसमें एक आता है zoom to area. Zoom to area में क्या होता है कि जितना पोर्शन आपको जूम करना है वही पोर्शन यहाँ पे जूम होगा। कैसे कि आपको जैसे इतना सा पोर्शन जूम करके देखना है तो उतना सेलेक्ट करो तो वो पूरा पोर्शन उस पूरी स्क्रीन के ऊपर जूम हो जाएगा। जैसे अब इतने पोर्शन को और आपको जूम करना है तो और आप जूम करा सकते हो इस तरह से। तो जितना पोर्शन आपको जूम करवाना है उतना पोर्शन आप यहाँ पे जूम करा सकते हो, ठीक है, ताकि उसकी डिटेलिंग आप आसानी से ले सको। कि बहुत जैसे ड्राइंग बहुत कॉम्प्लेक्स हो गई है, उसमें आपको पर्टिकुलर पोर्शन सर्च करना है तो आप उस पर्टिकुलर पोर्शन को सेलेक्ट करके यहाँ से जूम टू एरिया कर सकते हो। ये वाला रहेगा जूम टू आउट, इस पर जितनी बार आप क्लिक करोगे उतनी बार जूम होता रहेगा। ठीक है, जूम टू फिट होता है इसका मतलब। जूम टू फिट मतलब होता है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट स्क्रीन से बाहर भी है, ठीक है, चाहे कोई ऑब्जेक्ट स्क्रीन के अंदर भी है, तो उन सभी ऑब्जेक्ट को पूरी स्क्रीन पे लाने के लिए, ताकि जितने भी ऑब्जेक्ट आपने बनाया वो सभी ऑब्जेक्ट स्क्रीन के ऊपर आ जाए, तो उसके लिए ये जूम टू फिट यूज किया जाता है। ठीक है, इसी तरह से ये आता है प्रीवियस व्यू। प्रीवियस व्यू मतलब इससे जस्ट पहले का व्यू, फिर इससे पहले का व्यू। इस तरह से अगर आप अंडू करना चाहते हो तो ये प्रीवियस व्यू यहाँ पे यूज किया जाता है। इसी तरह से सेक्शन व्यू आएंगे, ठीक है, इसी तरह से आपका कन्वर्जन आएगा, ये थ्री डी के जो व्यूज आएंगे, तो ये कंटिन्यूसली जैसे अपन थ्री डी थ्री डी पढ़ते जाएंगे उसके अकॉर्डिंग ये व्यूज आते जाएंगे यहाँ पे, ठीक है।